नमस्कार, आज की स्पेशल वीडियो में मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 के संभावित रुझान लेकर आया हूं। ये रुझान लगभग लगभग पूरी तरह सटीक माने जा रहे हैं। तो आइए रुझानों की ओर चलते हैं। संभावित रुझान: राघोगढ़ से कांग्रेस, चाचौड़ा से कांग्रेस, अशोकनगर से कांग्रेस, मुंगावली से कांग्रेस, कोलारस से बीजेपी, पिछोर से कांग्रेस, ग्वालियर पूर्व से कांग्रेस, ग्वालियर से बीजेपी, डबरा से कांग्रेस, भितरवार से कांग्रेस, ग्वालियर दक्षिण से बीजेपी, दतिया से बीजेपी, श्योपुर से बीजेपी, विजयपुर से कांग्रेस, भांडेर से कांग्रेस, सेवरा से कांग्रेस, पोहरी से कांग्रेस, करेरा से कांग्रेस, शिवपुरी से बीजेपी, बमोरी से बीजेपी, गुना से बीजेपी, चंदेरी से कांग्रेस, सबलगढ़ से कांग्रेस, जौरा से कांग्रेस, मुरैना से बीएसपी, दिमनी से बीजेपी, सुमावली से बीएसपी, अंबाह से कांग्रेस, अटेर से कांग्रेस, भिंड से बीजेपी, गोहद से बीजेपी, मेहगांव से बीजेपी, कालापीपल से कांग्रेस, इंदौर वन से बीजेपी, इंदौर दो से बीजेपी, इंदौर चार से बीजेपी, इंदौर फाइव से कांग्रेस, इंदौर थ्री से कांग्रेस, सांवरे से बीजेपी, देवालपुर से कांग्रेस, बड़नगर से बीजेपी, तराना से कांग्रेस, इछावर से कांग्रेस, आष्टा से बीजेपी, हुजूर से बीजेपी, गोविंदपुरा से बीजेपी, भोपाल उत्तर से कांग्रेस, खिलचीपुर से कांग्रेस, नागदा से कांग्रेस, देवास से बीजेपी, सोनकच्छ से कांग्रेस, खातेगांव से बीजेपी, राजगढ़ से कांग्रेस। तो ये थे कुछ सीटों के रुझान। आपके यहाँ से किस पार्टी की सीट आ रही है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद। नमस्कार, आज की स्पेशल वीडियो में मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 के संभावित रुझान लेकर आया हूं। ये रुझान लगभग लगभग पूरी तरह सटीक माने जा रहे हैं। तो आइए रुझानों की ओर चलते हैं। संभावित रुझान: राघोगढ़ से कांग्रेस, चाचौड़ा से कांग्रेस, अशोकनगर से कांग्रेस, मुंगावली से कांग्रेस, कोलारस से बीजेपी, पिछोर से कांग्रेस, ग्वालियर पूर्व से कांग्रेस, ग्वालियर से बीजेपी, डबरा से कांग्रेस, भितरवार से कांग्रेस, ग्वालियर दक्षिण से बीजेपी, दतिया से बीजेपी, श्योपुर से बीजेपी, विजयपुर से कांग्रेस, भांडेर से कांग्रेस, सेवरा से कांग्रेस, पोहरी से कांग्रेस, करेरा से कांग्रेस, शिवपुरी से बीजेपी, बमोरी से बीजेपी, गुना से बीजेपी, चंदेरी से कांग्रेस, सबलगढ़ से कांग्रेस, जौरा से कांग्रेस, मुरैना से बीएसपी, दिमनी से बीजेपी, सुमावली से बीएसपी, अंबाह से कांग्रेस, अटेर से कांग्रेस, भिंड से बीजेपी, गोहद से बीजेपी, मेहगांव से बीजेपी, कालापीपल से कांग्रेस, इंदौर वन से बीजेपी, इंदौर दो से बीजेपी, इंदौर चार से बीजेपी, इंदौर फाइव से कांग्रेस, इंदौर थ्री से कांग्रेस, सांवरे से बीजेपी, देवालपुर से कांग्रेस, बड़नगर से बीजेपी, तराना से कांग्रेस, इछावर से कांग्रेस, आष्टा से बीजेपी, हुजूर से बीजेपी, गोविंदपुरा से बीजेपी, भोपाल उत्तर से कांग्रेस, खिलचीपुर से कांग्रेस, नागदा से कांग्रेस, देवास से बीजेपी, सोनकच्छ से कांग्रेस, खातेगांव से बीजेपी, राजगढ़ से कांग्रेस। तो ये थे कुछ सीटों के रुझान। आपके यहाँ से किस पार्टी की सीट आ रही है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।